तो ki Hal Chal Dosto, Mera Name hai Sanu. दोस्तों आज की इस Video में आपको बताने वाले हैं कि आप chrome ब्राउज़र में shortcut kaise add कर सकते हैं अपने laptop में। अगर दोस्तों आपको भी इस तरह से दोस्तों देख सकते हैं, मैंने अपने laptop के chrome ब्राउज़र में shortcut ऐड किया है। अगर आप इस तरह से ऐड करना चाहते हैं तो दोस्तों कैसे करेंगे इस Video में आपको बताने वाले हैं। अगर आपको भी जानना है तो इस Video को लास्ट तक जरूर देखिएगा। बट दोस्तों उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा, बगल में एक बेल आइकन आएगा उसको भी प्रेस कर लीजिएगा और इस Video को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर कीजिएगा। आप मुझे Instagram पे भी मैसेज कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सबसे पहले क्या करना है, आपको अपने laptop में chrome ब्राउजर को ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा addshortcut का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको नाम डाल देना है, जिस भी नाम से आप shortcut बनाना चाहते हैं। जैसे दोस्तों यहाँ पे मुझे जो है Twitter का shortcut बनाना है तो दोस्तों हम यहाँ पे उसका नाम रख देते हैं Twitter. दूसरा में दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं यूआरएल लिखा हुआ है, यहाँ पे दोस्तों आपको जो है यूआरएल डाल देना है। जैसे दोस्तों अगर आप Twitter का shortcut बनाना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको जो है Twitter का यूआरएल डालना है। अगर आप यूट्यूब का shortcut बनाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे यूट्यूब का यूआरएल डाल देना है। जिसका भी दोस्तों आप shortcut बनाना चाहते हैं उसका यूआरएल डाल देना है। तो दोस्तों यूआरएल आपको कैसे फाइंड करना है, इसके लिए दोस्तों क्या करना है, आपको एक नया पेज ओपन कर लेना है। जैसे दोस्तों मुझे जो है Twitter का shortcut बनाना था तो दोस्तों हम यहाँ पे क्या करेंगे, Twitter लिख करके हम सर्च कर देंगे। देख सकते हैं दोस्तों Twitter लिख कर मैंने सर्च कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन है, देख सकते हैं पहला में Twitter डॉट कॉम। इसी तरह से दोस्तों आपको जिसका भी यूआरएल फाइंड करना है उसको लिख करके दोस्तों गूगल में सर्च करना है। उसके बाद यहाँ से दोस्तों आप देख सकते हैं आपको दोस्तों यूआरएल मिल जाएगा, देख सकते हैं कुछ इस तरह से। इसे दोस्तों आपको क्या करना है, कॉपी कर लेना है। चलिए हम कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो है यूआरएल वाला सेक्शन में इसे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद क्या करना है, देख सकते हैं एक ऑप्शन है डन का, इस डन के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो है Twitter shortcut ऐड हो गया है। अगर आप इसके ऊपर आप डायरेक्ट क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपको जो लॉगिन करने के लिए बोला जा रहा है, तो आप यहाँ से लॉगिन भी कर सकते हैं, साइन इन कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको इसी तरह से और भी shortcut बनाना है तो आपको क्या करना है, addshortcut के ऊपर क्लिक करना है, shortcut का नाम रख देना है। जैसे दोस्तों यहाँ पे हम डाल देते हैं फेसबुक। अब दोस्तों यहाँ पे आपको फेसबुक का यूआरएल डाल देना है। तो सेम दोस्तों आपको क्या करना है, फिर से एक नया पेज ओपन करना है और दोस्तों यहाँ पे आपको फेसबुक लिख करके सर्च करना है। वैसे दोस्तों आपको बता दें कि पॉपुलर जैसे फेसबुक हो गया, यूट्यूब हो गया, तो दोस्तों ये सब का जो यूआरएल होता है W W Facebook dot com, W W YouTube dot com. तो देख सकते हैं यहाँ से आपको सर्च करके यूआरएल निकाल सकते हैं। इस तरह से दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद दोस्तों सेम प्रोसेस आपको क्या करना है, यूआरएल का सेक्शन में जा करके आपको पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद एक ऑप्शन है डन का, डन के ऊपर आप क्लिक करेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे फेसबुक भी Shortcut ऐड हो गया है। अगर आप इसके ऊपर क्लिक करके सर्च करेंगे, देख सकते हैं हमारा फेसबुक का पेज ओपन हो गया है। तो इस तरह से दोस्तों आप जो अपने laptop के chrome ब्राउजर में Shortcut ऐड कर सकते हैं। अगर Video पसंद आए इस Video को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा। बगल में एक बेल आइकन आएगा उसको भी प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों अगर आप लोग कुछ भी पूछना हो, कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है, नीचे में कमेंट कर सकते हैं। आप मुझे Instagram पे भी मैसेज कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों आपसे किसी नेक्स्ट Video में।